भारती क्रिकेटर विराट कोहली ने टेस्ट टीम की कपतानी छोड़ने का ऐलान किया है विराट कोहली ने ट्वीटर पर इसकी जानकारी दी है विराट कोहली ने लिखा है मैंने अपना काम पूरी इमानदारी से किया और कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी विराट कुली भारत के सबसे काम्याब टेस्ट कप्तान रहे विराट ने एक पेज का नोट ट्विटर पर शेयर किया है जिसमें उन्होंने लिखा यह साथ साल की महनत और परिश्रम का परिणाम था जिससे टीम को सहीदिशा में ले जाया जा सके मैंने अपना काम पूरी इमानदारी से किया और कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी हर चीज का एक दिन अंत आता है और मेरी टेस्ट कप्तानी का यह अंत है इस सफर में कई चड़ाव आये तो कुछ उतार भी देखने को मिले लेकिन इसमें कभी भी मेहनत और विश्वास की कमी नहीं थी मैं जो कर सकता था उसमें मैंने अपना 120 प्रतिशत दिया और जो चीज मैंने नहीं की उसके बारे में मुझे पता था कि वो सही नहीं है मेरे दिल में हमेशा से साफ गोई रही और मैं अपनी टीम के प्रती बेइमान और कभी भी साथ नहीं छोड़ा तुम लोगों ने इस सफर को खुबसूरत और यादगार बना दिया रवी भाई और सपोर्ट स्टाफ का शुक्रिया जिन्होंने टेस्ट क्रुकेट में हमारी गाड़ी को आगे बढ़ाने के इंजन के रोप में काम किया आप सबने इस सपने को हकीकत में बदलने में बहुत एहम भूमी का निभाई आखिर में MS धुनी का धन्यवाद जिन्होंने मुझ में एक कप्तान के तौर पर भरोसा दिखाया और यह विश्वास जताया कि मैं भारती क्रुकेट को आगे ले जा सकता हूँ विराट कुहली ने 68 टेस्ट मैचों में भारती कप्तानी की और 40 में टीम को जीत दिलाई यह अब तक का किसी भी भारते कप्तान का सबसे बहतरीन रिकॉर्ड है विराट की कप्तानी में भारत ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप का फाइनल भी खेला और लंबे वक्त तक टीम इंडिया नंबर वन टेस्ट टीम रही विराट के इतने शांदार रिकॉर्ड के बावजूद बीते कुछ समय से टीम इंडिया के भीतर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था एक दिन पहले ही भारत को दक्षिन अफ्रीका में हार का सामना करना पड़ा भारत वह टेस्ट सीरीज 2-1 से हारा वहीं विराट के बल्ले से भी लंबे वक्त से कोई शतक देखने को नहीं मिला है इसके अलाबा कोहली और BCCI के बेच भी खींचतान देखने को मिली विराट ने एक T20 विशो कप के बाद क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ने का अचानक से ऐलान किया था यह फैसला उन्होंने T20 विशो कप से ठीक पहले किया था T20 विशो कप में भारत को करारी हार झेलनी पड़ी थी उसके बाद जब चैन करताओं ने दक्षिन अफ्रीका दौरे के लिए बंडी टीम का चैन किया तो उसमें विराट की जगह रोहित चर्मा को कप्तानी सौमती गई उसके बाद विराट कोहली ने एक प्रेस कॉन्फरेंस में यह कह दिया था कि उनके साथ कप्तानी को लेकर कोई चर्चा ही नहीं की गई थी इस बीच BCCI ने भी विराट कोहली के टेस्ट कप्तानी से हटने के फैसले का स्वागत किया है देखना होगा कि टीम इंडिया का नया टेस्ट कप्तान कौन बनता है और आने वाले मैच में विराट किस तरह का प्रदेशन करते हैं